हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Gouri Craft चैनल में आपका स्वागत है। आज हम तीन और चार नंबर के kanha ji की ये ड्रेस बनाएँगे। बहुत ही ब्यूटीफुल सी ड्रेस ये बनी है और ये होली पे भी बना सकते हो। पाँच और छः नंबर के kanha ji को भी ये बना सकते हो। सेम पैटर्न रहेगा हमारा, बस घेरा ज़्यादा अगर चाहिए वरना इतना भी रख सकते हो। पाँच और छः नंबर में अगर ज़्यादा चाहिए तो एक ये कली और बना लीजिए। फ्लावर जो मैंने बनाए हैं, जब बनाएँगे तब पता पड़ जाएगा। और ये बाकी का हमारा सेम रहेगा। मैंने ये तीन और चार नंबर के kanha ji के लिए बनाई है और ये होली पे पहना सकते हो आप, बहुत अच्छी ड्रेस है। तो ये कैप भी तीन चार नंबर के kanha ji की मैंने कई बार अपलोड की हैं उसके साथ में ड्रेस के, तो वहाँ से देख के आप बना लीजिए। पाँच छः नंबर के kanha ji की भी ये ऐसी गोल कैप मैंने कई बार बताई है, पजामी भी बताई है, तो वहाँ से देख के आप बना लीजिए। और ये बहुत इजी पैटर्न है, इसमें झोल भी नहीं आती है और बहुत जल्दी बन जाती है ड्रेस। ये देखिए बहुत सुंदर बनी है ड्रेस। देखिए मैं बनाना शुरू करती हूँ। तीन और चार नंबर के kanha ji की मैंने choli बना के कंप्लीट कर ली है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो वहाँ से आप देख के बना लिए। तीन और चार नंबर के kanha ji की choli है ये और इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आती है। मैं लिंक दे दूँगी। और ये आउटलाइन कर लीजिए। हर एक में मैंने दो दो बार हाफ डबल क्रोशिया किया है। ये कोने पे मैंने चार बार किया है और बीच में दो की चैन बनाई है और सारे में मैंने दो दो बार देख लीजिए आप। और ये तीन चार नंबर के kanha ji की ड्रेस है, तो हम यहाँ से यहाँ स्लिप स्टिच कर लेंगे, ये इस जगह डाल के देखिए ऐसे करके ये तो हमारी ये choli बन के कंप्लीट है। और यहाँ हम एक दो तीन चैन बनाएँगे। तो इसमें मेरे ट्वेंटी फोर डबल क्रोशिया हैं, ट्वेंटी फोर चौबीस डबल क्रोशिया। चौबीस के ऊपर हम अगर दो दो बार डबल क्रोशिया करेंगे तो अड़तालीस हो जाएँगे, लेकिन हमें चालीस ही चाहिए। तो आठ में हम कहीं एक एक कर लेंगे, कहीं कहीं एक एक कर लेंगे, तो हमें इस राउंड में चालीस चाहिए। तो देखिए सेम प्लेस पे हम दो बार करेंगे, दो बार हो गया, और फिर हम दो बार कर लेंगे, कहीं कहीं हम एक एक बार कर लेंगे। तो हमें चालीस डबल क्रोशिया चाहिए। किसी किसी जगह हम एक कर लेंगे, किसी किसी जगह हम दो कर लेंगे, कहीं आठ जगह आप एक एक बार कर लीजिए। तो हमें इसमें चालीस डबल क्रोशिया चाहिए। पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट कर लीजिए, दो दो करके कहीं कहीं एक कर लीजिए। देखिए मैंने दो किया, फिर ये दो कर लिया और फिर यहाँ हम डालेंगे, फिर एक कर लिया, ऐसे ही हम करेंगे। तो चलो कर लीजिए राउंड कंप्लीट। चालीस डबल क्रोशिया इसके अंदर हमें चाहिए। देखिए ये हमारा राउंड पूरा कंप्लीट है। फोर्टी डबल क्रोशिया बना लिए, एट जगह हमने एक एक बार बनाया और सारे में दो दो बार बना लिए हैं। तो हमारे ये फोर्टी डबल क्रोशिया हो गए, चालीस डबल क्रोशिया ये चैन को मिला के भी। और फिर हम ये जो तीन तीन की हमने चैन बनाई थी यहाँ हम स्लिप स्टिच कर देंगे ऐसे।
ये देखिए देखिए ये मैंने एक चैन बना के इसको स्लिप स्टिच करने के बाद धागा को कट कर दिया। अब हम यहीं ये दूसरा धागा अटैच करेंगे। तो मैंने ये नोट लगा ली थी इसमें और इसको ऐसे करेंगे और यहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पाँच चैन बनाएंगे हम और इसी जगह डाल के डबल क्रोशिया बना देंगे। ये देखिए डबल क्रोशिया बना दिया तो हमारा ये वी स्टिच बन गया। अब देखिए ये बनाने के बाद ये जो अगली चैन है इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया और इससे अगली में भी एक बार बनाया, बहुत ज़्यादा टाइट टाइट ना करें, और फिर उससे अगली में एक बार बनाया, तो तीन बार हो गए। देखो ये वी बनाने के बाद, वी स्टिच बनाने के बाद तीन बार मैंने डबल क्रोशिया बना लिए। अब देखिए तीन बनाने के बाद फिर हम यहाँ एक डबल क्रोशिया बनाया और दो चैन बनाएंगे और फिर इसी जगह डाल के फिर बना लेंगे डबल क्रोशिया। ये देखिए तो हमारा वी स्टिच हो गया, तीन बार डबल क्रोशिया हो गई, फिर मैंने डबल क्रोशिया बनाया, दो की चेन बनाई और फिर डबल क्रोशिया बना लिया, तो ये वी स्टिच हो गया। तो ये पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट होगा। फिर हम अगले में तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, ये दो और ये तीन। देखिए तीन बार डबल क्रोशिया बना लिए, ये हमारा वी स्टिच अलग है। और फिर तीन बार बनाने के बाद देखिए फिर हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे ये, और फिर दो चेन बनाएंगे, एक और ये दो, और फिर इसी जगह डाल के फिर हम बना देंगे डबल क्रोशिया, तो हमारा वी स्टिच हो जाएगा। ये देखिए ये ऐसे बनाएंगे, तीन बार डबल क्रोशिया हो जाएंगे, बीच में वी स्टिच हो जाएगा। पूरा राउंड ऐसे कंप्लीट कर लीजिए, फिर आगे दिखाती हूँ। देखिए हमारा पूरा राउंड बन के कंप्लीट है। ये वी स्टिच बनाया था और उसके बाद तीन डबल क्रोशिया हमारे आगे। तो ये हमने जो तीन की चेन, पाँच की चेन बनाई थी, एक दो तीन, तीसरी चेन में हम इसको स्लिप स्टिच ऐसे कर लेंगे और फिर इसके अंदर डालेंगे चेन के अंदर और ये ऐसे करके कर लेंगे। अब देखिए हमारे ये जो है वी स्टिच, वो एक, ये दो, तीन, चार और ये पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ और दस, टोटल ये दस हैं वी स्टिच जो हमारे हैं। ये, ये अगर आप काउंट करोगे तो दस हैं टोटल। ये देखिए हमारा बन के कंप्लीट है। अब मैं इसके अंदर डालूंगी जो हमारा वी स्टिच बना है और यहाँ डाल के स्लिप स्टिच कर लेंगे। ये देखिए वी स्टिच में डाल रही हूँ और हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। फिर इसके अंदर हम डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये डबल क्रोशिया बना लिया।
अब देखिए डबल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ हम तीन चैन बनाएँगे, एक सॉरी एक चैन बनाएँगे। एक चैन बनाने के बाद इसको धागे को हल्का सा लंबा करेंगे और ये जो हमारे दो हैं, ये दो लूप हैं, ये साइड में आपको दिखेंगे, इनको हम उठाएँगे और ऐसे करके एक बार किया और इसी के अंदर डाल के फिर एक बार किया और इन सबको एक साथ निकाल देंगे और फिर तीन चैन बनाएँगे, एक दो तीन। देखिए तीन चैन बनाई और फिर इसी के अंदर डाल के ये जो दो लूप हैं इनके अंदर डाल के स्लिप स्टिच ऐसे कर लेंगे हम और फिर एक बार ऐसे करेंगे और इसी के अंदर डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये देखिए डबल क्रोशिया बना लिया। अब एक चैन बनाई, एक चैन बनाने के बाद इस थ्रेड को थोड़ा सा लंबा करेंगे और ये जो दो लूप हैं ये और इधर साइड का इसके अंदर डालेंगे, एक बार लंबा किया और इसी के अंदर दो बार लंबा किया और सभी को एक साथ निकाल दिया और एक दो तीन चैन बनाएँगे। तीन चैन बनाने के बाद फिर इसी में हम डालेंगे इसके अंदर ये जो दो लूप दिख रहे हैं और इसके अंदर स्लिप स्टिच कर लेंगे और फिर इसके अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये कंप्लीट करने के बाद हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए डबल क्रोशिया बनाया और एक चैन बना लेंगे। ये डबल क्रोशिया के बाद हम एक चैन बनाएंगे और ये धागे को लंबा करेंगे और फिर हम वही करेंगे फिर दो बार इसी के अंदर डाल के एक बार किया और ये दो बार किया और सभी को एक साथ निकाल दिया, एक दो तीन। ये पफ बनाने के बाद हम तीन चैन बनाएंगे। तीन चैन बनाने के बाद फिर इसके अंदर हम डालेंगे जो ये दो लूप हैं और स्लिप स्टिच कर लेंगे। बहुत ईजी है, हमें चार बार बनाना ही है। जो हमारी कलियां बन रही हैं ये चार बार। तो हम फिर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इसके अंदर। देखिए ये डबल क्रोशिया बना लिया। डबल क्रोशिया बनाने के बाद हमें एक चैन बनानी है और हल्का सा लंबा करेंगे। हल्का सा लंबा करने के बाद देखिए आपको ऊपर ही दिखेंगे ये, ऐसे करके देखोगे तो ये और ये लूप, ये दो लूप, दो लूप हम उठाएंगे और ये एक बार लंबा किया और इसी में डाल के फिर किया और सभी को एक साथ निकाल दिया और एक दो तीन चैन बना ली। तीन चैन बनाने के बाद हम स्लिप स्टिच कर देंगे इसी के अंदर डाल के। देखिए जहाँ से हमने भी बनाया था ये दो लूप उठाई और इसके अंदर डाल के स्लिप स्टिच कर दिया। ये देखिए तो हमारी ये कली बन गई, देखिए कितनी सुंदर बन गई। एक दो तीन चार, चार की कली बन गई। अब हम यहाँ एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे, ऐसे डाल के डबल क्रोशिया ये बना लिया। बहुत इजी पैटर्न है, बहुत सुंदर ये ड्रेस बन के तैयार होती है। अब हम क्या करेंगे, देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये हमारी पांच डबल क्रोशिया थी। ये देखिए पांच डबल क्रोशिया, तो इनके ऊपर हम पांच ही डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये यहाँ पर बनाएंगे, देखिए एक, ये एक हो गया और ये दो हो गई, चैन में बनाएंगे, ये तीन हो गई और ये चार और ये पाँच। ये देखिए पाँच हो गए डबल क्रोशिया। अब हमें ये बी स्टिच बनानी है तो इसके अंदर हम डालेंगे। देखिए ये पांच डबल क्रोशिया के ऊपर हमने पांच डबल क्रोशिया बनाई है ये ऊपर, और इसके अंदर डाल के एक बार डबल क्रोशिया बनानी है और दो चैन बनानी है, एक और दो, और फिर इसी के अंदर हम डाल के डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरीके से यहाँ हमें ये कली नहीं बनानी है, एक कली ये बनानी बना ली और एक कली हम अगले में नेक्स्ट में बनाएंगे। तो हम फिर इसमें पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक और ये दो और ये तीन, चार और ये पाँच। पाँच के ऊपर पांच डबल क्रोशिया हमें बनानी है। देखिए और ये बी स्टिच के, ये बी स्टिच वाली जो हमारी जगह है वहाँ हमने बी स्टिच बना ली, एक बार हमने कली बना ली, यहाँ नहीं बनाई, अब हम फिर यहीं बनाएंगे कली, ये वाली जो हमने अभी बनाई है ना, ऐसी हम यहाँ भी बनाएंगे। तो इसके अंदर हम डालेंगे, एक बार डबल क्रोशिया किया और एक चेन बना ली और हल्का सा धागे को लंबा किया। इसके अंदर हम दो लूप, देखिए ये हमारा जब कंप्लीट करते हैं डबल क्रोशिया वो दो लूप हैं, तो हम इसको हल्का सा इसको ढीला ही कर लीजिए। तो एक और ये दो, दो बार किया और ये एक साथ निकाल दिया, एक दो तीन चैन बना ली। तीन चैन बनाने के बाद हम इसमें स्लिप स्टिच कर देंगे। ये देखिए कंप्लीट होगी कली। कली कंप्लीट कंप्लीट होने के बाद हम फिर इसमें डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए डबल क्रोशिया बना ली, फिर एक चेन बना ली, वही हमारा पैटर्न रहेगा। हल्का सा धागा, धागे को हम लंबा करेंगे और ये दो लूप में हम दो बार, ये एक बार लंबा किया और इसी के अंदर हमने फिर लंबा किया और एक साथ निकाल दिया, तीन चेन बना ली। तीन चेन बनाने के बाद हम इसमें स्लिप स्टिच कर देंगे। ये देखिए ये स्लिप स्टिच कर दिया। जैसे हमने चार की कली ये बनाई थी वैसे ही हमें चार की कली इसमें भी बनानी है। तो देखिए मैंने चार की कली ये बना ली है, एक दो तीन चार। जैसे हमने ये बनाई थी वैसे ही हमें एक यहाँ पर सिर्फ वी स्टिच बनाना है, एक छोड़ के ये कली बनानी है। और ये कली बनाने के बाद हम एक डबल क्रोशिया इसके अंदर हम बना लेंगे कंप्लीट होने के बाद। देखिए जैसे हमने उधर बनाई थी एक डबल क्रोशिया ये बना ली और ये पाँच के ऊपर फिर हम पाँच बनाएंगे और यहाँ वी स्टिच बनाएंगे, यहाँ वी स्टिच बनेगा, फिर यहाँ कली बनेगी। तो ऐसे ही राउंड कंप्लीट कर लीजिए, फिर आगे दिखाती हूँ। देखिए ये हमारा फ्लावर बन के सारा कंप्लीट है। अब हम जो लास्ट में आ गए तो ये हमारी जो तीन की चेन थी इसमें हम डालेंगे और स्लिप स्टिच कर लेंगे। ये जो हमने तीन की चेन बनाई थी इसके अंदर डाल के और एक चैन बना के इस धागे को कट कर देंगे। एक चैन बना ली, देखिए एक चैन बना के मैंने धागे को कट कर दिया। तो ये हमारे कलियां बन के कंप्लीट हैं। देखिए कुछ इस तरीके की कलियां आएंगी। तो ये कलियां टोटल पाँच बनी हैं। देखिए यहाँ से काउंट कर रही हूँ, जहाँ से ये एक दो तीन चार पाँच, ये देखिए। अब हम पीला वाला येलो वाला हम धागा लगाएंगे। तो देखिए ये मैंने लूप बना ली है और ये कहीं से भी आप ये जो कली है यहाँ से शुरू कर दीजिए, चाहे इधर से भी, कहीं से भी आप शुरू कर दीजिए। और ये जो हमारी फर्स्ट कली है, ये जो कलियाँ बनी हैं जो हमने इसके अंदर डाल के बनाया था डबल क्रोशिया, ये वाला देखिए इसके अंदर जो डाला फर्स्ट वाला, यहाँ से हम नहीं शुरू करेंगे, फर्स्ट को छोड़ना है और था सेकंड से हम शुरू कर देंगे। कहीं से भी कर दीजिए, चलो यहीं से कर देती हूँ मैं। तो इसके अंदर नहीं डालेंगे, फर्स्ट को हमें छोड़ना है और जो हमारा सेकंड है उसको हम ऐसे पीछे से हम डालेंगे सेकंड वाले को। फर्स्ट को देखो मैंने छोड़ दिया है, देखिए फर्स्ट को छोड़ दिया, सेकंड वाले को ऐसे करके पीछे से इसको इधर से डालेंगे और इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। ये देखिए, और एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बनाएंगे हम। पाँच चैन बनाने के बाद फिर ये जो हमारा अगला है नेक्स्ट है इसमें डालेंगे, देखिए ऐसे करके, और ये इधर डाल के फिर हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए डबल क्रोशिया बना लिया, तो ये हमारा वी स्टिच बन गया। और फिर हम इसमें नहीं बनाएंगे, ये जो हमारा है इसको स्किप कर देंगे और अगले वाले में बना लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ फर्स्ट छोड़ा था तो इधर भी हम ये वाला छोड़ देंगे। ये देखिए सॉरी इसमें नहीं, इसमें बनाना है और इसमें नहीं बनाना है, ये वाला हम छोड़ देंगे और लास्ट में हम बना लेंगे। देखिए लास्ट में बना रही हूँ तो अभी मैं दिखाऊंगी, डबल क्रोशिया ही बनाना है। ये देखिए तो हमने ये वी स्टिच बनाया, उसके बाद दो डबल क्रोशिया बना लिए। देखिए इधर से आपको क्लियर हो जाएगा, ये फर्स्ट मैंने छोड़ा था और ये दो में बना लिया, फिर ये से ये छोड़ दिया थर्ड, और ये फिर लास्ट में बना लिया। और ये जो हमारे डबल क्रोशिया हैं इधर, इनके अंदर हम डालेंगे, ये इधर भी हम डबल क्रोशिया ही बना लेंगे, हर एक में बनाना है। देखिए पीछे की साइड ऐसे करके डबल क्रोशिया बनाया, फिर इसके अंदर डाला और इसके अंदर ऐसे करके फिर डबल क्रोशिया बना लिया पीछे की साइड, और ये फिर डाला, ऐसे डाला, हर एक में बनाना है। देखिए डबल क्रोशिया बना लिया और फिर इसके अंदर डाला और ये डाला, डबल क्रोशिया बना लिया। यहाँ स्किप नहीं करना है हमें, सारे में बनाना है। उधर दो स्किप करे हमने, ये देखिए सभी में डाल के ऐसे करके ये डबल क्रोशिया बना लेंगे।
ये देखिए अब हमारा ये वी स्टिच आ गया, तो हम इधर आगे से बनाएंगे ऐसे करके। ये देखिए इधर से बना लिया डबल क्रोशिया और फिर एक और दो चेन बना ली, ये दो चेन बना ली, फिर इसके अंदर डालेंगे और फिर ये बना लिया। ये देखिए इसमें हम बीच वाला जो हमने वी स्टिच बनाया इसमें हम आगे से बनाएंगे और फिर हम इधर पीछे से बनाएंगे ऐसे करके। ये ये एक बार बनाया, सभी में बनाएंगे इधर यहाँ से लेके यहाँ तक, और फिर अगले में देखो ये बनाया और फिर उससे अगले में बनाया। बहुत तेजी पैटर्न है। फिर उससे अगले में बनाया। ये देखिए तो यहाँ तक हमने बना लिया है। ये देखिए और फिर एक हमारा लास्ट रह गया, इसमें भी हम बना लेंगे। ये बना लिया। ये देखिए अब हमारा ये इसके अंदर वाला आ गया, तो हम इसको फर्स्ट वाले में नहीं बनाएंगे और सेकंड वाले में ये देखिए इसमें डाल के ऐसे करके ये बनाएंगे। ये डबल क्रोशिया बनाएंगे और दो चेन बनाएंगे, एक और दो। दो चेन बनाने के बाद फिर हम उससे अगले में बनाएंगे। ये देखिए उससे अगले में बनाएंगे तो हमारा वी स्टिच बन जाएगा। ये ये देखिए बन गया। और फिर ये हम स्किप करेंगे और लास्ट वाले में बना लेंगे। हमारा वही सेम पैटर्न रहेगा, ये लास्ट वाले में बना लेंगे। ये देखिए फिर हम इधर सारे में बनाएंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक हम बनाएंगे। और हमारा जब ये बीच वाला आ जाएगा तो मैं इसमें ऊपर बना लेंगे, यहाँ बना लेंगे, दो की चेन बनाएंगे, फिर इसके अंदर बनाएंगे। और ये सेम पैटर्न यही रहेगा जो हमने ये बताया है। और इस वाले में हमें फर्स्ट छोड़ना है, फिर इसमें बनाना है, इसमें भी बनाना है, फिर ये वाला छोड़ना है और ये लास्ट में बनाना है। देखिए और सारा राउंड कंप्लीट कर लीजिए ऐसे ही, फिर आगे दिखाती हूँ। तो देखिए ये हमारा बन के कंप्लीट है, कुछ इस तरीके का आएगा ये पैटर्न। आगे होगा तो ये बहुत सुंदर लगेगा, अभी आगे भी बनेगा ना तो ये बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं लास्ट में आ गई हूँ जहाँ से हमने शुरू किया था। ये देखिए यहाँ, तो ये हमने जो पाँच की चेन बनाई थी ये थर्ड चेन में डाल के फर्स्ट सेकंड और ये तीसरी चेन में डाल के स्लिप स्टिच कर लेंगे हम। और ये जो हमने बीस स्टिच बनाया था इसके अंदर डाल के एक बार स्लिप स्टिच कर लेंगे और एक दो तीन चेन बनाएंगे।
तीन चैन बनाई और फिर इसके अंदर डालेंगे डबल क्रोशिया बना देंगे। डबल क्रोशिया बनाया, फिर एक चैन बनाई, फिर हल्का सा लंबा किया। वही हमारा सेम पैटर्न रहेगा जो हमने नीचे बनाया था। ये देखिए, ये दो लूप उठाएँगे हम, ये और इसको ऐसे एक बार, दो बार और एक साथ निकाल दिया, एक, दो, तीन चैन बना ली और फिर इसी के अंदर डाल के ये स्लिप स्टिच कर देंगे हम। ये देखिए, फिर इसके अंदर डबल क्रोशिया बनाएँगे और एक चैन बनाएँगे, फिर हल्का सा लंबा करेंगे और इसी के अंदर हम देखिए एक बार किया और ये दो बार किया, एक साथ निकाल दिया, तीन चैन बना ली, एक और ये दो, तीन और इसमें डाल के स्लिप स्टिच कर दिया। जैसे हमने नीचे चार बार किया था वही हमें चार बार करना है। चलो कर लीजिए, फिर आगे दिखाती हूँ। देखिए मैंने चार बना ली है कली, एक, दो, तीन, चार, और चार बनाने के बाद कंप्लीट होगी। फिर हम इसमें एक बार डाल के इसी के वी स्टिच के अंदर डाल के, जहाँ से हमने ये डाल रही हूँ इसी के अंदर डाल के डबल क्रोशिया एक बार बना लेंगे, जैसे हमने नीचे किया था। और फिर जो हमारे ये हैं डबल क्रोशिया, इनके ऊपर सभी के ऊपर हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए ऐसे करके सभी के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। बहुत इजी पैटर्न है और अलग ये लगती है, ड्रेस बन के तैयार होती है, बहुत सुंदर लगती है। ये देखिए सभी के ऊपर बना लिया। अब हमारा वी स्टिच आ गया। फिर ये देखिए सभी के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे हम। ये देखिए ये मैंने सभी के ऊपर डबल क्रोशिया बना लिया। अब हमारा वी स्टिच आ गया तो इसके अंदर हम एक बार डालेंगे और ये डबल क्रोशिया बना लिया और फिर दो की चैन बना लेंगे, एक और दो। जो हमारे ये वी स्टिच चल रहा है इसके ऊपर हम वी स्टिच ही बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया, दो चैन, फिर डबल क्रोशिया और फिर हम इसके अंदर सभी के अंदर चैन में डबल क्रोशिया बना लेंगे। और जो हमारा इसके फ्लावर के पीछे जो कली है इसके पीछे आएगा ये वी स्टिच, उसमें हम ये फ्लावर बनाएंगे चार का पैटर्न। जैसे हमने ये बनाया था वैसे ही इस तरीके से हमारा आएगा ऐसे। तो इसके भी हम नीचे ऐसे बना लेंगे जैसे मैंने ये बताया था सेम पैटर्न। और इसके ये जो हमारा वी स्टिच बीच में आएगा इसके वी स्टिच ही बनाएंगे। पूरा राउंड कंप्लीट कर लीजिए, फिर आगे दिखाती हूँ। देखिए ये हमारा पैटर्न बनके कंप्लीट है ये, और मैंने धागे को कट कर दिया था। अब हम फिर वही करेंगे जैसे हमने ये वाली बनाई थी कलियाँ। तो मैंने ये दूसरा धागा ले लिया, आप चाहो तो दो से भी बना सकते हो, मैंने दूसरा ले लिया। अब मैं फिर वही करूँगी, देखिए इसको हम छोड़ देंगे, ये फर्स्ट वाली और सेकंड वाली में लगाएंगे। ये देखिए सेकंड वाली में डालेंगे और इसको ऐसे करके, और यहाँ एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच चैन बनाएंगे और हम इसे नेक्स्ट में डालेंगे और ये फिर डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो हमारा ये बीस स्टिच बन जाएगा। और फिर हम इसको छोड़ देंगे। इसको जो हमने नीचे किया था वही हमारा सेम पैटर्न रहेगा। देखिए फर्स्ट को छोड़ दिया, फिर इसमें बना लिया, फिर इसमें बना लिया, फिर इसको छोड़ देंगे और लास्ट वाले में हम बना लेंगे। ये देखिए लास्ट वाले में बना लिया। ये देखिए अब हम सभी में बनाएंगे। ये ये देखिए सभी में बनाएंगे डबल क्रोशिया पीछे की साइड। ये इसमें बनाया, फिर इससे नेक्स्ट में बनाया, ये इससे नेक्स्ट में बनाया और फिर इधर बनाया। देखिए सभी में बनाएंगे हम। तो देखिए ये मैंने सभी में बना लिया है। और ये इसमें मैंने देखो फर्स्ट वाला छोड़ा था ये, और सेकंड में बनाया, थर्ड में बनाया, फिर एक छोड़ दिया, फिर लास्ट में बना लिया। देखिए तो हमारा ये वी स्टिच बन गया पहला। और उसके बाद सभी में मैंने इधर से देखोगे तो पता पड़ जाएगा, देखो सभी में मैंने एक एक बार डबल क्रोशिया ये बना लिया और ये लास्ट में भी बना लिया। ये जो हमारा वी स्टिच आ गया इसके अंदर हम ऐसे करके डालेंगे और ये वी स्टिच बना लेंगे। ये देखिए एक बार बनाया और ये दो चैन बना ली। दो चैन बनाने के बाद फिर इसी में डालेंगे और ये बना लेंगे। तो देखिए वी स्टिच के ऊपर हमें वी स्टिच बनाना है और फिर इसमें सारे में हमें ऐसे करके पीछे की साइड इसमें डाला और दूसरे में ये देखिए इसमें डाला और ये डबल क्रोशिया ऐसे करके पीछे की साइड हम बनाएंगे। ये देखिए ऐसे डाला और इससे अगले में डाला, ऐसे करके ये बना लिया। इसमें डाल के जैसे हम आगे बनाते हैं वैसे हम पीछे की साइड ऐसे बनाते जाएंगे, सभी में बनाएंगे। तो देखिए इधर भी मैंने सभी में बना लिया, यहाँ से लेके यहाँ तक। और ये जो हमारा इसके अंदर है इसमें नहीं बनाया है, उसको छोड़ दिया और सारे में बना लिया है। फिर हम क्या करेंगे, इसको छोड़ेंगे, ये जो इसके अंदर हमने डाल के बनाया था इसमें से इसको एक को छोड़ देंगे ये, और इससे अगले में हम डाल के ये पीछे की साइड डबल क्रोशिया बनाएंगे।
ये डबल क्रोशिया बनाया और एक दो चैन बनाई। दो चैन बनाने के बाद फिर उससे अगले में हम डालेंगे और ये ऐसे करके डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो हमारा पीछे की साइड वी स्टिच बन जाएगा। और फिर हम क्या करेंगे, एक को छोड़ेंगे, उससे अगले में डालेंगे लास्ट वाले में, और ये डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए, तो ये अब हम सारे में बनाएंगे। ये पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट करना है, आगे दिखाती हूँ फिर मैं। देखिए हमारा ये वाला भी राउंड बन के कंप्लीट है। तो मैंने जो पाँच की चेन बनाई थी, ये थर्ड चेन में डाल के वन टू थ्री तीसरी में डाल के स्लिप स्टिच कर लेंगे। ये डाला और ये स्लिप स्टिच कर लिया। इसके अंदर भी हम स्लिप स्टिच करेंगे और ये एक दो तीन चैन बनाएंगे। तीन चैन बनाने के बाद हमारा वही सेम पैटर्न रहेगा जो हमने नीचे ये कलियां बनाई थी, वही इसमें बनाएंगे हम। ऐसे करके डबल क्रोशिया बनाएंगे पहले और एक चैन बनाएंगे, हल्का सा लंबा करेंगे और ये दो लूप उठा के, ये देखिए दो लूप उठा के एक बार लंबा किया, एक बार और किया और एक दो तीन चैन बना ली। इसी के अंदर डाल के स्लिप स्टिच कर दिया और फिर ये स्लिप स्टिच करने के बाद हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इसके अंदर डाल के। ये देखिए इसके अंदर डाला और ये डबल क्रोशिया बना लिया, एक चैन बनाई। फिर हम लंबा करेंगे, हमारा सेम वही पैटर्न रहेगा जो हमने नीचे बनाया था। और ये लेकिन मैं ये जो बनाऊंगी पैटर्न और ये हाफ तक बनाऊंगी। एक दो, दो कली, एक दो तीन, तीन बना लीजिए इस कलर की, और मैं तीन दो बनाऊंगी ऑरेंज कलर की। और हमारा बाकी कोई चेंज नहीं रहेगा, ऐसा ही रहेगा सेम पैटर्न। कंप्लीट कर लीजिए, फिर मैं आगे दिखाती हूँ।
तो देखिए ये बन के पूरा कंप्लीट है। ये मैंने ग्रीन वाला ये दो फ्लावर बनाए थे, यहाँ से लेके और ये यहाँ तक मैंने ग्रीन लगाया था ये, और उसके बाद मैंने ये रेड वाला लगा दिया है। तो थोड़ा पैटर्न अलग हो गया है, तो हमारा अच्छी लग रही है ये। देखिए ड्रेस बहुत सुंदर ये ड्रेस बन के तैयार हुई है। अगर आप टोपी भी चाहो तो इस ऐसे मैंने तीन और चार नंबर के kanha ji की टोपी भी कई तरह की बताई है अपने चैनल पे अपलोड है, तो वो भी आप बना सकते हैं। और ड्रेस के साथ में कई बार बताई मैंने तीन चार नंबर के kanha ji की, और पजामे भी देखिए ये मैंने बना ली है, तो आप ये बना लीजिए। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। हरे कृष्णा।